नमस्कर दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल आई एसने लाइसिस में, घटना चकरे की टॉपिक नमर थार्ड होगा, जोके हम लोग बायलोजी कम्पलीट कर रहें, इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट यहाँ पे बायलोजी का है, वर्गी की जिसको टेक्सोनॉमी यहाँ बोला जाता है, अब यहाँ पे आप देख पा रहें, इसको पांच भागों में बाटा गया है, मोनवेरा, प्रोटिष्टा हो गया, कवक हो गया, पादप हो गया, जन्तु हो गया, अब इन पांचों कीजों को ध्यान से देखेंगे आप, तो पूरे प्रित्मी में इन पां प्रस्न सामिल है, जो कि किसी न किसी स्टेट PCS और UPSC में पूछा ही गया है, तो आपको ध्यान रखना है, खासकर BPSC, UPSC के लिए टॉपिक बहुत इंप्रोटेंट हो जाता है, इसलिए पुरक पुरा इसको देखने का प्रयास कीजिए, क्योंकि यहाँ से प्रस्न प्रस्न आएगा, डिफिनिटली हाँ से प्रस्न आएगा, नमबर वन प्रस्न, जीव बिज्यानियों ने पादप जगत और प्राडी जगत की जातियों को बहुत बड़ी संख्या में ग्यात किया है, ढूंड निकाला है और पहचान लिया है, संख्या की दृष्टी से अब जीव बिज्यानियों का अनुसार, जीव जगत में सबसे अधिक संख्या कीटों की है, कीट देखें हाँ पे आर्थोपोडा संख्या के अंतरगत आ देते हैं, बहुत इंपोर्टेंट यहाँ पे कीटर में आर्थोपोडा संख्या के अंतरगत आते हैं, तथा इतना समझने संग है यहाँ पर यूनिटी है इतना इसके लाव़ देखवारे जनतु जल अस्तलत था वायू सभी जगहों में पाये जाते हैं पादप जातियों की संग्या लगबग यहाँ पर देखा जाए तो चार लाग है निक्ट यहाँ पर कथन और काराड दिया हुआ है अमीबा बिभंजन द्वारा जनन करता है जो कि बिलकुल यहाँ पर कॉरेक्ट अस्टेटमेंट यहाँ पर होगा दूसरा है सभी एक कोस्किय जीव अलेंगिक बिदियों से जनन होते हैं अब एक कोस्किय जीव आपको पता होना चाहिए कि इसको ठीक है एक कोस्किय जीव म यहाँ पर लच्छड क्या होता है इसका ठीक है कौन-कौन से फैक्टर होते हैं तो बिल्कुल यहाँ पर amoeba को इसी कैटेगरी में यहाँ पर रखा है इसका मतलब यहाँ पर correct उतर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है अर्था दीखे काराल जो कथन की सही ब्याक्या करता है और एक टुतर हो जाएगा ए देख पारे amoeba एक प्रोटो जेवा एक कोस्कीय जनतु है जो की प्राया द्री खंडन बिधी द्वारा जनन करता है प्राया सभी एक कोस्कीय जीव अलैंगिक बिध बनाए रखते हैं द्यान रखेगा एक साब बनाए यहाँ पर रखते हैं जैसे कि इसमें ठीक है जनतु के हम लोग बात कर लें ठीक इसमें जनतु में यहाँ पर इंसान भी आ जाएगा इंसानों के बात कर लीजिए यहाँ पर जो अंदर का जो टमप्रेचर है बिल्कुल यह सर रहता है इसके अंतरगत देखिये पच्छी तथा अस्तंधारी आते हैं जब असम तापी के अंतरगत देखिये पारे आपे मतस्ति हो गया उबहेचर हो गया सरीश्रीप इतियादी जन्तु आते हैं जिनके सरीर का ताप वाता वरल के ताप के अनुसार घड़ता बढ़ता पर आता है तो सापोक देखते होंगे आम तरपर गर्मी के दीनों में बिचारा बील से अपना बहर निकल जाता है ठीक है या फिर बहुत और जूगहराय में होता है जहांपर ठंडा होता है वहां हो सब जाना परसंद करता है तो यहां पर एको बिल्कुल ठीक है डे-to-डे लाइब को ध्यान में रख के ही जलना है निमलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही नहीं है और आगory सभी IKAI नुर्डम सजीव परजा के हाँ पे होते हैं पहला यह statement यहाँ पे सही है देख पार है देख देख बार है इकाई नुर्डम अर्थात सम्मुंदर में पाई जाने वाले पंच तई अरियव सम्मिती इसको बोलते हैं यहाँ पे देख बार है पेंटामेरस रेडियल सिमेटरी वाले डिवटरोस्ट्रोमी यूसी लूमेट यूमेटो जोवा होते हैं जिनकी यहाँ दिमभग प्रवास्था में शरीर की यहाँ पे सम्मिती दिरिपासी है मतलब देखिए यहाँ बहुत हिंदी कारपटा नाम है इसको बोलते हैं बाइलेटरल होती है तथा सभी इकाई नुर्डम सजी परजा के यहाँ पे नहीं होते हैं इस प्रकार यहाँ पे correct statement यहाँ पे निमलिखित में से कौन यहाँ पे मचली नहीं है मचली की परजाती में नहीं है यह हो जाएगा अस्टार फीस देख पारे कुछ समुंदरी जनतुओं के नाम मचली के नाम से मिलते जूलते हैं पर अन्तु यह मचलिया नहीं है जैसे कि जेली फीस अस्टार फीस सिल्वर फ साब फीस, गिटार फीस, पाइप फीस, यह सब यहाँ पे मचलियों के परजाती में यह सब आते हैं, तो यह नाम है ना, बहुत देखिए इंपर्टेंट है, नाम को जरूर आप लोग नोट कीजिएगा, क्योंकि यह किसी इन की सीखिया में जरूर पूछ देगा, क्योंकि उमें से कौन सा एक वास्तिविक अर्थात मीन मचली है, यह हो जाएगा है, हापे देख पार है कैट फीस, देखिए हापे कैट फीस, बाकी आप उपर देखे रहा है, आपे जो मचली कर्टेगरिम नहीं है, सब उपर दिया हुआ, देखिए कैसे प्रस्न गुमा के पूछ तो कोरेक्ट उतर हो जाएगा इसका, डी अर्थात रजत मीन एक छोटा पंखीन कीट है, क्रेप फीस एक कड़े खोल वाला जानवर है, और जेली फीस एक कसेरुक्य जनतु यहाँ पर नहीं है, तथा यह मचली की स्रेडी में नहीं आता है, कैट फीस वास्तिविक यहाँ मिन है, मतलब मिन मने मचली, निमन में से कौन सी वास्तिविक रूप से मचली है यहाँ पर, तो वास्तिविक रूप से जो मचली है, देखे समुंदरी घोडा, लगेगा कि घोडा है तो मचली की कटेगरी नहीं होगी, तो नाम में आपको बिल्कुल नहीं जाना है, फीस ल इसके बाद यहां पर हैग फिस को साइक्लो अस्टोमेटा समूह का जनतु है इन में जबडो का भाव हता है यह भी वास्थिविक मचली नहीं माना जाता है समूंदरी घोडा या फिर इसको अस्षो मिन मी बोला जाता है या फिर इसको हिपो कैमपस को यहां पर कहते हैं जो की एक वास्तविक और अस्थिल ध्यार रखेगा अस्थिल यहां पर मीन है अथरा बोनी फीस होती है निमलिखित में से कौन एक मचली है अब इसमें कौन एक मचली है अब देख पार है समुंदरी घोड़ा एक बार एक्स्प्रानेशन उपर पढ़ लेंगे तो हम लोग अच्छा से और बाकी जब नीचे आएगा तो उसको ठीक है फटा फटा हम लोग देखते चलेंगे सबसे बड़ा अस्तन पाई कौन सा होता है सबसे बड़ा जो अस्तन पाई होता है देखिए आपे हुएल मचली यूँकि देखिए ब्लू हुएल प्रितफ़ी पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा अस्तन पाई जीव है इसकी लंबाई लगभग 33 मीटर से अधिक तथा कौन सा अस्तन पाई है अब यहाँ पर देखःए आसान है मारे लिए क्योंकि वेल का आप्सन दिया हुआ है निम्ड पर जातियों में कौन सी दात वाली हीलों में विसालतम है अब इसमें चार ओप्शन दिया हुआ है इसमें correct तर हो जाएगा यहाँ पर अस्पर्म वेल क् बड़े बड़े जो दाल मतलब दात जो होते हैं वेलों की भी कई सारी कटेगरी होती है अस्पर्म वेल है आपे देख पा रहे हैं आपे दिया हुआ है ठीक है बिसालतम दात वाली वेल है पूर्ण वयस्क नर अस्पर्म वेल 50-55 फिट लंबी और 35-45 टन यापे वजनी होती ह लेकिन दात लंबा लंबा होता है ध्यार रखेगा निवलिखित में से कौन अंडे देता है और सिधे बच्चा नहीं देता है अब इसमें आपे ध्यार रखेगा अंडा देता है लेकिन सिधे बच्चा नहीं देता है थोड़ा प्रस्ण घुमा के पूश लिया UPSC तो करता ही करता है इसे ठीक है कोडेक्ट उतर हो जाएगा यहांके एक इडिना रखेगा एक इडिना क्योंकि बाकी सब तो देखेंगे आप सब बच्चा पायदा करना वाले कंगार विवेल और सेही तो एक इडिना एवं प्लेप्टिस्ट एक मातर अंडे देने वाला अस्तन पाई जीव होता है नेक्स प्रस्ण उडने वाली अस्तन पाई है यहांपे क्या है यह हो जाएगा चमगादड ध्यां रखेगा चमगादड बाकी हाँपे देख पार जेगवार, सुतुरमोर, पेलिकन यह सब ठीक है दोडने वाला तेजीसे दोडने वाला के डीगरीमे इस सब आता है तो चमकादर देख पाने हापे या कास में उड़ने वाला एक अस्तंधारी प्राड़ी है जो कि पच्छी वर्ग में नहीं आता है ये पूर्ण रूप से निसाचर पुना रही है यह एक मात्राइसा अस्तंधारी है जो उड़ सकता है ध्यान रखेगा इसके अगर बाहु पंक में परिवर्थित यहापे हो गए है जो देखने में जिल्ली के समान लगते है तो अच्छा कि यह जिल्ली गर्दन से लेकर हाथ की अंगुलियों तक सरीर के पासो भाग से होती ह निमलीखित उड़ने वाले जीओं में से कौन सा पच्छी वर्ग में यहापे नहीं आता है तो यहापे देख पार है चमगादड़ यहापे उपर दिया हुए हमनों को ठीक है अस्तंधारी की केटेगरी में आपका सकते है बागे सब कौमातोता चील हो जाएगा अंडो के म आध्यम से यह बच्चा पैदा करते हैं निमलीखित जनतुव पर यहापे विचार करना है समुदरी गाय, समुदरी घोड़ा, समुदरी सी है यहापे को रहा है कि कौन अस्तंधारी है यहापे तो देख पार है यहापे जैसे कि समुदरी गाय हो जाएगा ठीक है बिलकुल यहापे देख पार है समुदरी गाय एक विसाल सा कहारी समुदरी अस्तंधारी है समुदरी घोड़ा भी एक परकार की कसे रुकी मचली है और समुदरी सी भी अस्तंधारी है नेक्ट प्रस्न डॉल्फिन वर्गिकृत किया जाता है इसको डॉल्फिन को ठीक है अस्तनी में ठीक है और वर्ग किरित किया जाता है क्योंकि डॉल्फिन देखी एक जलिय जन्तु है जिसे अस्तनी वर्ग अर्थात मैमेलिया के गंड सिटेसिया में रखा गया है यह एक अत्यांती बुद्धिमान जन्तु है जिसका सरीर धारा रेखित होता है तथा इनके मादा में लिखित में से किस यहाँ पे सील किस जाती का है सील आपको ध्यान होगा ठीक है तो सील भी जो के डेगरी है देखिए अस्तन पाई का है सील या इसको फोका भी बोला जाता है ध्यान रखेगा सील या फोका एक अस्तन पाई जन्तु है जो की गंड करनी वोरा के अंतर गत आ जाते हैं बहुत नहीं मतलब आप तीखा कह सकते होता है ना तीब्र तथा तैरने के लिए इन में चम्पू और फिलिपर्स उपस्तित होते हैं नेक्ष्ट निरिसंस प्राड़ी कौँसा है यहांपे ञर्तित दुध बिलाव या और यह और एक फिल्रिसंस प्राड़ी है इसको ठीक है लगवाग इसको मुर्दा खोड जानवर के रूप में भी जाना जाता है जो की एक अस्तनधारी जन्तु है वेल का जो शरीर है यह पे व्यल के बाद किया जा रहा धारा रेखित होता है इसमें त्वचा के नीचे वसा का मोटा अस्तर अर्थात बलबर शरीड में ताप रोधा का कारे करता है निक्ट, एमफीबिया बताता है, क्या बताता है, तो एमफीबिया देखिए जल यो मस्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पसुओं को इंडिकेड करता है, देखिए BPSC में पूछा भी गया है, एमफीबिया अर्थात उभैचर वर्क अंतरगत ऐसे जन्तु आते हैं, जिनका सरीर जलिय और मस्थलिय दोनों परकार के जीवन के लिए उप्योजित होता है, ये जन्तु असम थापी होते हैं, जिनके सरीर का तापमान वाता वरल ताप के अनुसार घटता भड़ता रहता है जैसे हैं कि मेढ़क, टोन, ठीक है, इत्यादी, अब इसमें ध्यार रखेगा, ठीक है, कि इसमें मनुस्य तो नहीं आएगा इस केटिगरी में निम्न में से कौन सा गूड मनुस्य को अन सभी वानर गूडों से प्रिथक करता है, वो गूड है यहाँ पे जानने की इच्छा प्रकट करना देख पारे बाकी भी बहुत नजदीक एक अप्सान है, जैसे हैं कि ग्राण सक्तिया, अल्बिक्सित होना, बीपिरित अंगुटे, ठोड़े का बाहर निकलना लेकिन यह जो है यहाँ पे देखिए, यही तो है जिसको ठीक इमोशन बोला जाता है, ठीक है, आर्टिफिसियल इंट्रिजेंस की केटेगरी में रखा जाता है, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है बुद्धी में मानो स्वर्वक जन्तु है, सिर्फ इसी जन्तु में देखिए गूढ चिंतन, जानने की छप्रकट करना, तर्क संतक, मतलब तर्क संगत, तथा अच्छर बदवाणी, तथा भौतिक मुद्राव दवारा, भावनाओं की अभियक्ति इत्यादी की छमताई होती है, वर्तमान काल में इसकी कपाल जो गुहा का आयता है, लगभग यहां पर देख पार है, 1475 के आसपास यहां पर एबरेज क्यूबिक सेंटिमीटर है, निमलिखित में से कौन सा ये कपी यहां पर नहीं है, अब यहां पर दिया है कपी, ध्यार रखेगा कपी, ठीक है, खो यह छोटे लगुंतम अकार के कपी होते हैं, जैसे की हापे हो जाएगा, गीबन, इसके बाद हो जाएगा दूसरे कटेगरी इसका हो जाएगा, महा कापी, यह बड़े अकार के, मानव नूमा कपी होते हैं, जैसे कि चिमपैंजी हो गया, गोरिला, मनुस्या और में नहीं बलकी वानर वर्ग में आता है यहां पर धध्यान रखिएगा ठीक है तो यहां पर देख पार हैं इसलिए लंगूर को रופर होझाएगा किसका यहां पर हो जाएगा तो यहां पर हो जाएगा देखिए, correct उतर हो जाएगा, given, उपर already हमने explanation देखा भी, निल गाय निमलिखित कुल में आती है, किस में आती है, आप रखेगा हिरन की category में निल गाय को रखा जाता है, जो आम तो ठीक है, मैदाने भिहाब भागों में या फिर जंगल वाला जो इलाका है, ठीक है, वहाँ आप हो देखने के लिए मिल जाएगी, तो निल गाय भारत में पाय जाने वाली बिसालता मिरिग पर जाती है, मिरिग उन जंतु को कहा जाता है, जिन में अस्थाई सिंग होते हैं, अर्थात हिरनों के यहाँ पे सिंगो गोड़ा में, गीदड़ में ध्यान रखेगा, यह भी बहुत इंपोर्टेंट यहाँ पर प्रस्न हो सकता है, लगेगा कि गीदड़ तेजी से भागता है, तो खूर जरूर होगा, बड़ा अच्छा प्रस्न बना दिया है, तो गीदड़ को छोड़कर खूर वाले सारे पस अक्ट्रोपस क्या होता है, तो अक्ट्रोपस देख पार है, यहाँ पर एक मृद्यू कोची यहाँ पर मुलक्स के रूप में, मतलब इसको जाना जाता है, तो अक्ट्रोपस एक मृद्यू कोची यहाँ पर ठीक है, मुलक्स जनतु है, जिसे डेविल फीस के नाम से जानते यह एक सीफ हैलो प्लोट, यहां पर ध्यार रखेगा सीफ हैलो पोट मैलोशक है, जिसमें 8 मुक्यों यहां पर भुझाय पाए जाती है, इसके सीर में मुक्थ तथा 2 बड़े नेत्र पाए जाते हैं, इसके अलावा इसकी भुजाओ पर दो बक्तियों में यहाँ पर चूसक पाए जाते हैं सबसे बड़ा अकर अकसे रुकी यहाँ पर है क्या है यहाँ पर तो यह हो जाएगा अस्कवीड क्लोशर अस्कवीड सबसे बड़ा अकसे रुकी है यह अधिकतम 12 से 14 मीटर लंबा हो सकता है निवलिखित में से कौन सा एक जीव है अन्य तीन जीवों के वर्ग का यहाँ पर नहीं होगा यहाँ पर थोड़ा सा आपको बेमेल करना है तो यहाँ पर नमबर वन ही ओप्शन कोरेक्टर देख पार है केकड़ा ठीक है यहाँ पर हो जाएगा केकड़ा ठीक है बाकी हाँ पर देख पार है केकड़े का जो वर्ग है इसको बोलते हैं हम लोग मेलो कोस्टरिका ध्यार रखेगा मेलो कोस्टरिका में आता है बरूथी का वर्ग में आपर देख पार है हो जाएगा विंच्चु का वर्ग हो जाएगा एक रेकनीक निका तो बाकी खुसी तो इरेकनीकव में आ जाएगा और केकडाए आ जाएगा यहां पर देख पार हैँ अ मिलो कोश्ट्रेका है वाइट लेग होर्ण एक डाइप का किसम माइक वास्तों मंकडी के उसके होते हैं जो कि अरेनी गड के अंतर गता है बड़ा ही टेकनीकल ठर्म दीया हुआ है जो exam में पूछा जाता है ये रहिनी गड़ के अंतर गाते हैं इनके उपांग में संधी युक्तियां पे जॉइंट होते हैं मैंने जॉइंट होता है यहां पे तथा इनका सरीर द्री पार्च्विय अर्थात बाइलेटरल एवं तिरी अस्तरिय अर्थात ट्राइपलो ब्लास्ट झिक होता है अधिकान से यहां पे देख परेट टिक कशेर रुकी जीवों के बायाए पर जीवी होते हैं जबकि माइट्स पर जीवी तथा स्वतं ध्यूफिल होते हैं नेक्ट प्रस्ण ? जुगनू होता है एक इसको किस केटेगरी में रखा जाता है ये कीट की केटिगर işi याद रखिएगा, खोगोत कीटों का एक परवार है, इनके पंक होते हैं, ये जीव दिप्त उत्पन करके, मैंने परकास उत्पन करके अपनी संगी को अक्रिष्ट करते हैं, देखिए क्या करते हैं, अपनी संगी को ठीक है, मैंने समझ रहे हैं न, अपनी मंदब गर्फिंड कर सकते हैं या दूसरे जानवरों को सिकार करने के लिए इसका उपयोग करते हैं बैग्यानिकों ने यह सिद किया कि जुगनु की चमक यहाँ पे लिपसी फेरस स्नामा के इंजाइम के करन होता है निमनांकित में से क्यों सा यहाँ पे कीट नहीं है इसमें कीट नहीं होगा देखिए खटमाल, घरेलो, मच्छी, ठिके मक्छी, मच्छे और सब कीट में मकड़ी ध्यान रखेगा मकड़ी यहां पर कीट में नहीं होगा मकड़ी का जो वर्ग है यहां पर एरैक नीटा तथा क्राम एरैनी का एक जन्तु है जो कि उदर के पस भाग में इस्तित गरंठियों के सलाव से जाला बनाती है सभी मकड़िया परभच्छी होती है अन्य बिकल्ब के जन्तु कीट वर्ग अर्थात क्लास इंसेक्टा के अंतरगात आते हैं इनमें तीन जोड़ी अर्थात यहां पर तीन जोड़ी का मतलब यहां पर 6 पात 6 लेग पाया जाता है ध्यार रखेगा जो कि सभी कीटू का बिसिष्ट गुड है मकड़ी कीट वर्ग अंतरगत नहीं आता है क्योंकि इसको 8 पैर यहां पर पाया जाता है तो ध्यार रखेगा मकड़ी का 8 पैर और बाकी यहां पर खटमल, घरेलू, मच्च, मच्च और इसका दे सकता है ठीक है इसका हो जाएगा 6 पैर मकड़ी कीट से भीन होती है क्योंकि मकड़ी में पाय जाती है कितनी टांगे पाय जाती है मकड़ी में 8 टांगे बाकी में जेनरल यहां पर हो जाएगा 6 टांगे निमलिखित में से कौन कीट नहीं है देखिए कितना सान है, कितना प्रस्ण बन रहा है मकड़ी इसलिए explanation देखें मैं देखा रहा हूँ ठीक आपको धिखिए ध्यान से देखिए उससे बहुत सारा प्रस्ण आपके चलके आपको clear हो जाएगा निमलिखित में से किस जीव का रक्त यहाँ पे सफेद होता है देखिए कितना important प्रस्ण है तिल चट्टा ठीक है तिल चट्टा को अगर आप मारेंगे तो देखिएगा पटाक से वाइट कलर का निकल जाएगा ठीक है रेड नहीं निकलेगा मच्छुड को मारेंगे तो रंग हीन होता है कोक्रोच के रक्त द्वार अक्सीजन का परिवाहन नहीं किया जाता है और इसका रंग भी लाल नहीं होता क्योंकि इसमें हीमोगलोबिन उपस्थित नहीं होता है कोक्रोच के सरीर के परते खंड मेश्थित ट्यूब की एक परणाली के माध्यम से को पहुँचती है इनका रग्थ रंग ही निया सफेद रंग का होता है नेक्ट प्रस्न थर्टी सिक्ष नमर जब चीटिया काटती है तो वे अंतह छेपित करती है किस चीज को अंतह छेपित करती है वो जाएगा यहाँ पे कोरेक्ट तर सी फॉर्मिक अमल को कीटियों के काटे जाने पर देखिए सरीर में फॉर्मिक अमल का अंतह छेपड होता है जिसके परणाम सरूप सरीर में दर्द तथा चुन-चुनाहट का भास होता है तो काटने के बाद देखिए वो क्या डालती है फॉर्मिक एसीड धर रखेगा फॉर्मिक एसीड डाल देत करने में किया जाता है अब यहां पे देखिए जो ठीक है इसको ध्यान रखेगा इस फॉर्मी केसिट का जो इसका उप्योग है बहुत इंपोर्टेंट है देख पार है जिवाडू नासी के रूप में रबर बनाने के रूप में ठीक है फॉलों के रसों को सुरचित करने में इसका ठीक है परियोग किया जाता है मकडियो द्वारा उत्पादित रेसम क्या कहला आता है इसका करेक्ट उतर हो जाएगा यहां पे गौस्मीर रेसम कहला जायता है निमलिखित कत्नों पर बिचार करना है यहां पर ठीक है चली आए हम लोग बिचार करने का प्रियास करते यहाँ पे दिया हुआ है फीता क्रीमी उभाय लिंगी है द्यार रखेगा फीता क्रीमी उभाय लिंगी है यहाँ पे बिल्कुल correct यहाँ पे statement है यह दूसरा है गोल क्रीमी के अलग-अलग लिंग हो सकते हैं मनें sex यहाँ पे हो सकते हैं मनें लिंग हो सकते हैं ठीके यह भी correct ह फाइलेरिया कह रहा है कि सुत्र क्रीमी से होता है फाइलेरिया ध्यार रहा है कि सुत्र क्रीमी से होता है ठीके तो फाइलेरिया जो होता है सुत्र क्रीमी से नहीं होता है गलत है उसके बाद हो जाएगा गीनी क्रीमी एन लीड है यह भी correct statement है, तो correct यहाँ पर उतर हो जाए गबी, sorry, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा से गरबड हो गया है, ठीक है, हाईलेरिया ध्यार रखेगा, सुतर क्रीमी, ठीक है, से होता है, चौथा statement गलत है, गीनी क्रीमी एनलीड होता है, ठीक है, तो गीनी जो क्रीमी है, एनलीड यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है, यह एक सुतर क्रीमी होता है, ध्यार रखेगा, सुतर क्रीमी, मतलब उसको हम लोग नेमा टोड बोलते हैं, ध्यार रखेगा नेमा टोड ठीक है, इसलिए और एक टूतर हो जगा है हाँ पर बी यहाँ पर statement दिया हुआ है, बाकी तो सब दिया ही है जो भी, मतलब जो correct statement में, देखेगे, गिनी जो करीमी में एक सुतर करीमी है नेमा टोड है, यहीं गला था इसको दिया था, इसमें दिया हुआ है यहीं लीड करके दिया हुआ है जिसका जन्तु जो बैज्यानी के नाम है Draconculus Arthath Mendenesis पूरा नाम है Draconculus Mendenesis है, तथा यह मनुस्य तथा कुछ दूसरे अस्तनियों का परजीवी जन्तु है जिसका संक्रमण से सरीर में दमा हो गया, खुजला हट इयोसियो, निसीलिया, इत्यादी के लच्छड प्राया प्रकट होते हैं यह सब देखे सरीर में इस परजीवी के बिसहले पदार्थ के परभावों के कारण उत्पन होते हैं निमलिखित में से किस गुरूप के जन्तु प्राया रात्री चर यहां पे होते हैं मने रात्रों में मने रात्री समझ रहें ना, मतलब रात्रों में अपना जो भी भोजन वगरा के ब्यवस्ता करते हैं तो इसमें देख पार है मच्छड चमगादर और उल्लू जिया आम तर पे देखे होंगे मच्छड दिन में बहुत कमी मिलेगा चमगादर भी वहीं है जिसको दिन में दिखाई नहीं देता है उसको उल्लू का भी वहीं आल है तो तीनों जो केटेगरी है बहुत असान सा प्रस्न था रात्री तर जो जन्तू होते हैं वह जन्तू होते हैं जो की दिन में अराम करते हैं किन्तो रात्री में सक्री होते हैं इन जन्तू में प्राया स्रावर्त था यहाँ पे घ्यार निंदरिया अतियद्धिक विक्सित होती है मनें सुंगने की छमता आप कह सकते हैं ठीक है एवं दिरिष्टी छमता बिसेस अनकुलिद होती है जैसे कि मच्छर, चमगादर, उल्लू, कीवी यह सब यहाँ पर इतियाती जो जनतु होते हैं रात्री चर होते हैं देखिए मच्छर को पता नहीं है जहां तहां जाके बैठ जाएगा उसको ठीक है पूरता दिखाई नहीं देता है ठीक है जैसे मारने जाएंगे तो एक वेब जो निकलेगा ठीक है उसको पूरी तरीके से गेन कर लेगा जिसके वज़ा से भाग जाएगा तो समझना है आपको मच्छरों के बारे में निमलिखित कतनों पर यहाँ प कि केवल नर रक्त चुशते हैं तो मादा क्या नहीं चुशेगी पहला ही गलत है यहाँ पे वो कैसे जिंदा रहेगी केवल मादा रक्त चुशती है यहाँ ठीक है अब यहाँ पर बहुत इंपूर्टेन पर रसन है मादा रक्त चुशती है नर नहीं चुशता है ठीक है तो पાधों का रस नहीं इंसानों का रस चुछती है । ठीक हैं. मादा की अपेच्छा नर के डह रहने बड़े होते हैं. तो देख पार यह दो और पांच यहां पर सही है बाकी सब यहां पर गलत हो जाएगा। इसलिए correct उतर हो जाएगा हाँ पर D, इसमें तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, देख लिए येवल मादा मच्छर ही गरम रुधिर वाले का सिरुकी अस्तनियों का रुधिर चूशती है, बाह पर जिवी के रूप में होती है, नर मच्छर रुधिर यहाँ पर नहीं चूशत ождения ऐग हा, ठीक है, बलड भी, मतलब खून भी, और यहाँ पर फॉल्फूलो के रुस भी , लेकिन यहाँ पर जो दूसरी जो इनकी जो का यहाँ पर का टेगरी है जो नर मच्छर यहाँ पर हैं, ये वाल फॉल प tots प्लो के रस बहुत इंपर्टेंट है ये जाम एफऽा सकता निमलिखित में से कौन से प्राड़ी अपनी आंत्र में जल का संग्रह कर लेते हैं अब यहाँ पर देख पा रहे हैं यही है वैसा उट मर्वस्थल का जहाज कहा जाने वाला उट क्योंकि इसका सरुन पूर्टे यहाँ पर मर्वस्थल के प्रती बिल्कुल एडॉप्टेड होता है इनके पैर गद्यदार होते हैं स्वसन की लए अतिधिमी होते हैं तथा एक बार में अतिधिक जल को पी कर जल का यह लोग संग्रह अपनी आत में कर लेते हैं जिससे कई दिनों तक उन्हें जल केवा सकता नहीं होती है निमलिखित में से कौन सा जानवर बीना पानी पिये सबसे लंबी आधिता के हाँ पर रह सकता है उसका नाम है यहाँ पर कंगारु चुहा ध्यान रखेगा कंगारु चुहा बीना पानी पिये सबसे लंबी आधित तक जीवित रह सकता है इसमें यह अनुकुलता उसके उत्सरजन तंत्र की विशे संरजनावा कारे परणाडी के कारण होती है निमलिखित में से कौन सा जानवर ठोस मुत्र उत्सरजित करता है उस जानवर का नाम है यहाँ पे देखिए कंगारु चुहा सर्पो की 20 गरंथिय है यहाँ पे इसका यहां पे उत्तर हो जाएगा का सेर्खू प्राडिी के ढरार गरंथिय समान है सरके 20 गरंथिश सेस नहीं 20 गरंथी जहां पर लोग रखा रहाता है 20 का सेरकु प्राड़ियों की लार गरंथियों के समांग होते हैं इससे लार होता है ना मतलब गिरता है वैसे ही उनका है वो 20 ठीक है तो रत काटते ही चला जाएगा साप का 20 वास्तों में उसके लार का ही परिस्कृत यहां गिरत ततरु साप समझ यह ना मतलब बो रहर नहीं यह उसका 20 हो साप के जहरीले 20 दन्थ होते हैं जो रूपांत्रीत रूप होते हैं किसका जंभी का दंथ के धेयर रखेगा जंभी का दंथ के तो 20 सामों में उपड़ी उपरी जबडे की मैकसली हडियों से एक से जो तीन जोड़ी प्राया मने एक जोड़ी मतम मान के चलिए बढ़े वा पीछे की ओर मुड़े 20 दंद अर्थात तालों से मुख गराशन यहां पे गुहिका में उभरे रहते हैं यह मैकसली दंद अर्थात जिसको जमभिका दंद साप भी बला जाता है उपरी जबडे में 20 गरंतियों से संबंद होते हैं बहुत सारे यूट्यूब वोगरा में आप लोगोंने देखा होगा ठीक है साप वोगरा का जो दिखाता है उसमें जो उपरी जो भाग है द्यान रखेगा वहीं उसका ठीक है जो 20 वाला जिसको दा हारी यहां पर पादप है इसका कौरेक्ट उतर हो जाए घट पंड़ी घट पंड़ी देखिए पौधा सिकार पकड़ने की अपनी बनावत के कार और मांस भच्ची पौधे की रूप में जाना जाता है घट पंड़ी में फसे कीट उसमें कतरीत विसहले द्रव से मर जाते ह घट पंड़ी के निमलीखित भागों में इसे कौन सा एक घट में यहां पर रुपांतरित होता है यह होता जहाँ पत्ता धर रखेगा पत्ता घट पंड़ी में सहारे देखिए कीट भच्ची पौधे होते हैं जो अल्प खनीजिया अमलिय मिरिदा में एकते हैं तथा जहा पर नाइट्रोजन की कमी होती है नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए एक कीटों को अपना अहार बनाते हैं इन पौधों की पतियों में पंडफलक, कलस या सुराहे की भाती बिक्सित होते हैं जिसमें पाचक इंजाइम पाया जाते हैं जैसे ही कोई कीट पतियों क अंदर प्रविष्ट होता है वैसे ही कलस के धकन द्वारा धक लिया जाता है और पाचा की इन्जाइम द्वारा नाईट रोजन का पाचन घटमर्ड द्वारा कर लिया जाता है निवलिखित में से कौन सा सही रूप में सुमेलित नहीं है यहां पे देख़़ा है इस्ट लाइफ का पार्ट बनते जा रहा है चोथे नमर फे घटपल्डी घटपल्डी को दिया हुआ है पर जीवी अवरित बीजी यहीं यह स्टेटमेंट यहां पर गलत है क्योंकि घटपल्डी में देख पार है नेफे तीन्स का पौधा परकास अंसलेशनल की किरियाद और अपना करता है नेक्ट प्रस्ण निमलीखित में से कौन सा यूग में सही सुमेलित यहां पर नहीं है ठीक है अब यहां पर देख पार है सही सुमेलित नहीं है देखिए एकदम इसको रिपीट किया है घटपल्ड़ों में अप फिर से दे दिया जलोध बीद और हमने क्या देखा अभी नेफेतींस देखा हुआ था बाकी सब सही है अमर बेल का सम्मान तना पर जीवी चंदन का हो जाएगा जड़ पर जीवी और आरकीट का हो जाएगा अधी पादप ठीक है और एक टुतर हो जाएगा यहाँ पे डी जो सही नहीं है तो देख पारे घटपनडी में नेफे नेफेतींस कुल का किटभच्ची पाधा है यह पाधा मुख्यता साक होते हैं ध्यान रखेगा साक मने सखाय होते हैं और दलदली या धिक नमस्थानों पर उखते हैं जलोद भीत से आसे अंसिता अथ्वा पूर्ता यहाँ पे जल निमगन पाधे से हैं इस परकार के पाद नामक दुरलब यहां पातीय पौधा पाया जाता है कहा पाया जाता है ध्यार रखेगा मेघाल में पाया जाता है नेफेतिंस भास जी अन जिसको घठ पौली बोला जा रहा है भारत के मेघ हाले राज्य के यह बहुत इंपॉर्टेंट ज्म्रुडुवर्हिं का लोकेसन र गारोखासी जयन्तिया ट्राई बोला इलाका है यहीं पहाड़ी में पाया जाता है इन्हीं छेत्रों में देखेंगे ठीके तो वर्सा भी सबसे धीक होती है पौध के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होते हैं तो हल्दी जो प्राप्त होता है तना से मिलता है पौधों के त प्रुपांत्रिक तने का एक परकार है, हल्दी का पौधा देखिए एक प्रकंदिय बहुवर्चिय साक्य पौधा है, जिसका वनस्पतिक जो नाम होगा, यहाँ पे कुरकुम लांगा ध्यार रखेगा, वनस्पतिक नाम हल्दी का कुरकुम लांगा, तथा यह फूल, यह जो ठीक है कुल है, इसकी कटेगरी है, जिंजिम बरेशी फेमली के अंतरगत आता है, इसकी उत्पति अस्थल उस्ट डिकटि बंधिया, दच्चिड एसिया में है, जहाँ पर टमपरेचर बहुत अधिक मातरा में होता है, वर्सा भी अधिक मातरा में होता है, जिसका एक जो हिस्सा है यहां पर हो जाएगा प्रकंद ठीक है यहां भी कंद दिया है ठीक है यहां पर प्रकंद है तो यहां पर कॉरेक्ट रोतर हो जाएगा प्रकंद फॉलों का वह परकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है तो लीची को रखा जाता है पर ध्यार रखेगा ठीक है डूप में रखा जाता है लीची ये भी देखिए उसलों का टिवंधिया फॉल है या सूप बैरी परिवार का सदसी है जो भी काटेगरी है जिस family का काटेगरी है ध्यार रखेगा उस काटेगरी को आपको याद रखना है ठीक है यह एक प्रकार का डूप है डूप ऐसे फल को कहते हैं जिसके बाहरी छिलके और गुंदे के आकार एक सक्त यहाँ पे गुठली होता है निम्न अधो भूमी उत्पादित सब्जियों में देख पारें कौन सी एक रुपांतरित यहाँ पे जड़ है इसका correct उतर हो जाएगा सकरकंध ध्यार रखेगा इसका correct उतर हो जाएगा यहाँ पे सकरकंध तो सकरकंध देख पारें यहाँ पे पौवल वुलेशी कूल का एक जितना भी देखिए family है नहीं पर लिखना होगा नहीं लिखेंगे तो लंबे समय तक आपको ध्यान नहीं रहेगा और अब यहीं समय देखिए बीपेटी की जाम में जलस्ट पीपीसियस के जलस्ट आएगा एक जगा इस सारे कटेगरिक बना कर रखिए यहां पर क्योंकि यह नहां पर बाकी सारे चीजों से देखने से अच्छा है कि आप जो पुछा जा रहा है उसी को आप देखके चलिए तो जादे आपके लिए फायदे मन्द होगा पर यह अनुकूल प्रस्तितियों में बहु वर्सियाय सा बेवहार कर सकता है यह एक सपुस्क पौधा है जिसकी रुपांतरित जड़ की उत्पती तने के परवसंधियों से होती है जो जमीन के अंदर प्रवेस करके फूल जाती है निमलिखित पादपोब में से किसका संग्रह अंग तना नहीं है यह हो जाएगा और एक रुतर सकरकंद का देख पारे बाकी जो है गन्ना, आलू, अध्र और तने का रुपांतरर है अरताथ इनका संग्रह जो अंग तना है जबकि सकरकंद का संग्रह अंग यहां पर जड़ हो जाएगा ठीक है तो तना उपर वलबहाग हो जाएगा ठीक है, ध्यार रख्येगा अधरक ठीक है कौन समुझाएगा अधरक ठीक है फिर वही बात है गन्ना अलुएम अधरक तने करूपांत्रण है अर्थात इनका संगरह अंग तना है जबकि जो सल्जम है गाजर है सकरकंद ये जड़ों की ध्यान रखेगा ये सब स्रेड़ी होता है अधरक तना है जड़ न अंतर है नोडों इंटरोट का उपस्तित होना तने का विशेश लचड़ है चुकि अधरक में सन रचनाय पए जाते है अधरक यह कहा जा सकता है कि अधरक तना है जड़ नही है निम्द को सुमेलित करना है यहापोर है पर देखे हैं प्रकंद प्रकंद का संबंद यहाप कंद इसका समन्द हो जाएगा जिमिकीन्द सूरन से तो एका 3 और बी का 4 एका 3 और बी का 4 देखिए आम तोर पर कितना option बनाया है पाँच-5 option है यहाँ पे लेकिन अब C से किलियर होगा सलक कंद का हो जाएगा C का 1 ठीक है C का 1 देखिए यहाँ भी सोरी C का 1 हो जाएगा ठीक आलू एक अंतह भौमिक रुपांतरित अस्थांब कंद है कंद मतलब समझ रहे ना टूबर जिसमें भोजन का संचेन हो जाता है और इसका परियोग जह भोजे पदार्थों के रूप में किया जाता है इसमें अनेक जो कलिकाये जिसको बट्स बोला जाता है पाई जाती है जो वृद्धिकर नए पवदों का रूप ले लेती है आलू है एक क्या है आलू आलू देखे एक प्रकार का कंद होगा ठीक है आलू एक भुमिकत रुपांतरित अना जिसको कंद कहते हैं ये लगभग गोलकार होता है ठीक है तदा भुमिकत सखाओं के अंतिम सीरों के टीक है आलू की जब या पे खियती करना होता है तो उसको ठीक है रखा जाता है बहुत अच्छे तरीके से ताकि उसमें आ खा जाए तो छोटे छोटे एलू इस बुमिकत में से कौन सा कौको और उँच्थतर पादपो की जड़ों के बेच उप्योगी प्रौकारया के हाँ पे सहचरी है इसका कर्यक्ट उतर हो जाएगा ध्यार रखियेगा कवक मुलक कवक मुलक में देखिये कवको तथा उचतर पादपो की जड़ों के मध्य उप्योगी प्रकार्यक सहचारी है जिससे वे एक दूसरे से लभानमित होते रहते हैं इसमें कवक देखिये मिरिदा से जल को सोख कर उच अस्तरिय पादपो को पहुचाता है जबकि उच अस्तरिय पादपो बदले में भोज्य पदार तयार करके कवक को उपलप्त कराता है किस सहचीवी संबंध है तो कवक और पादपो की जड़ो में उपस्तित गाठों में पाए जाने वाले नत्रजान इस्तिक्रियल यहां पे जिवाडू है इसका हो जाएगा तो सहचीवी का धार करेगा सहचीवी मतलब एक दुसरे को सहयोग करना तो फलिदार पदो की जड़ो में देखिए मवजूद गाठों में पाए जाने वाले बिस्स जो जिवाडू रायजोबियम जिसको सहचीविता का जीवा नियापन करते हैं जहां एक और जिवाडू नाइट्रोजन योगी करन द्वारा नाइट्रोजन को देखिए नाइट्रोट में बदलकर पदो करते हैं वहीं दुसरी और या फलिदार पदा इन्हें आवास्त था भोजन उपलब करता है मटर पदा है बहुत इंपोर्टेंट है ध्यार रखेगा साक ठीक है मटर का पदा एक द्री बीज पत्रिय साकी दता एक वर्सी पदा होता है इस पदे का तना कमजोड होता है इसमें सहारे के लिए देखिए आपे प्रतान अर्था टेन्रिल पाया जाता है और यह कुल जो फेमली है मने किसकी फेमली है आपे लेग्यो मिनेसी फेमली के अंतरिगत आता है यही फेमली देखिए बहुत प्रस्ण पुछा जा रहा है यहां से तना काट आम तोर से किसके प्रबंधन के लिए परियोग किया जाता है इसका correct उतर हो जाएगा ताना काट देखिए गन्ने का हो जाता है ठीक है गन्ने को हम लोग काट देते हैं उसका ठीक है उपर का भाग गन्ना देखिए यह हो जाएगा कुल ग्रेमनी ध्यार रखेगा कुल ग्रेमनी इस गन्ना का जो कुल है फेमली है ग्रेमनी के अंतर गाता गिरेमनी फेमली का है, जिसका तना काट आमत और उसे काईक परवर्धन के लिए पर्युक्त किया जाता है, इसका तना ठोस्तियां संधिवत यहाँ पर होता है, देख पा रहे हैं, इसे गना के जो होता है, इसे इसे लगा रहाता है, गोल-गोल का अकरिती ठीक है, जिसमें प परव संधिया यहां पर इंटरनोट पाई जाती है लोंग होता है बहुत इंपर्टेंट सवाल ठीक है इसको जाने बहुत लोंग बंद गली या पुश्प कई का उपियोग भोज्य पदार्थ दातों के दर्ग निवारक आदी किया जाता है लौंग के पौधे का जो वनास्पातिक जो नाम है धेनर के साइजी जीयम एरोमेटिक हो जाए जो कुल देखिए मिर्टेसी के अंतरगत आता है इसका जनम अस्थल इंडोनेसिया को माना गया है तथा इसका जो उप्योग है समस्त बिस्व में किया जाता है यह एक सादबहार विरिच है उचाई लगबग 10 से 20 मीटर तक होती है इसकी पतिया बड़ी एवा में आपे अंड़कार होती है निमलिखित मसालों में से कौन सी एक पुस्प कलिका होती है पुस्प कलिका जो होती है देखिए आपे लॉंग का ध्यांटर के लॉंग का तो लॉंग देखिए आपे इवजीनिया केरियोफाइलेटा नामक मध्यम कदवाले सादबहार विरिच की पुस्प कलिका है जिसे सुखाकर, मसाला, औसधिया, भोजेपदार्थ सब इसके रूप में परियोग किया जाता है 69 नमर प्रसन लॉंग है लॉंग क्या है तो देखिए एक सुखा फूल लॉंग पौधे के निमलिखित में से किस भाग से प्राप्त होते हैं तो लॉंग पौधे के देखिए आप जो प्राप्त होते हैं ठीक है सुख जो पुस्प कलिक से प्राप्त होते हैं लॉंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है फूल की कलिक से ध्यार रोकेगा फूल की कलिक से प्राप्त होता है निमलखित में से कौन सा एक सुमेलित है यह पर देखे अधरक राइजोम हो जाएगा सर हो जाएगा यहाँ पर देखे बीज दिया हुआ है यहीं मामला गणरबडा कर दिया क्योंकि यहां पे जो केसर है ठीक है यहां पे पूस्प की वर्तिका से सम्मंदित यहां पे ध्यार रखेगा ठीक है यहीं यहां पे गलत हो जाएगा यहीं यहां पे गलत यहां पे हो जाएगा ठीक है सेफ्रोन आप नाम आपनों ने जरूर सुना ही होगा ठीक है अफिम का हो जाएगा अफिम की डुड़ी सन का हो जाएगा तना ठीक है तो सुमेलित नहीं है कोरेक्ट उतर हो जाएगा केसर केसर एक मसाला है देख पार है जिसे सैफ्रोन फोकस के पुस्प की वर्तिका तता वर्तिकागर से प्राप्त किया जाता है इस पौधे का वाना स्पातिक जो नाम है क्रोकस सैटाइवस है जो की इरिडेसी कुल के अंतर गाता है केसर फुल के इस तरी भाग से प्राप कहता है ध्यान रखेंगा यह भी बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है जो बीज बनाने वाला भाग है यह एक पुष्पी बहु अर्षिय पोधा होता है केसर को साथ तीखा होता है तथा इसमें सैफ्रोनौल और पिक्रो क्रोसी नामक रसायन पया जाता है इसका उपयोग औसधी तथा भोजे पदार्थो को स्वाधिष्ट बनाने के लिए किया जाता है केसर होता है सुखा मिसरल किसका होता है सुखा मिसरल तो फूलों के बीज बनाने वाले भागों का कोरेक्ट उतर सी नीचे दिये गए पौधों और उनके भागों के कौन सुमेलित नहीं है तो देखिए आलू का दिया हुआ है यहां पे मूल ध्यार रखेगा आलू का मूल जबकि अधरक का प्रकंद हो जाएगा प्याज का मांसरपूर्ण और नारियल का हो जाएगा भुरूल पोस्त आलू का क्या हो जाएगा तो आलू का खाने वाला और होगा नाई तना उप्युक्त देख पारें निम्ड मेंसे कौन सा 1 फॉल है फॉलल यहां पे हो जाएगा यहां पर भिंडी ध्यार रखेगा भिंडी लेडी फिंगर बागी देखिए यहां पे आलु हो गया मुली हो गया सकरकान ठीक है है यह सब यहां पे फॉल की पर नहीं रखा जाता है देख पर यहाँ पर भींडी को फल की कटेगरी में यहाँ पर रखा जा रहा है भींडी का पौधा एक पुस्पी पादक यहाँ पर फ्लावरिंग प्लांट होता है इसका बना स्पतिक नाम एबले मने एबेल मुस्करा एसकुलेटरस होता है इसका फल था मुली ओम सकरकंद का जड़ होता है, तो मुली ओम सकरकंद का जड़ और आलू का हो जाएगा तना, निम्न में से कौन सा एक सच्चा फल यहाँ पर नहीं है, सच्चा फल का रहा है, नहीं है, कोरेक्ट उतर दिया है, हाँ पर सेव, ध्यार रखे देखे, BPSC 2020 में पूछा गया है, बिल्कुल अपडेटिट घटना चकर है, ठीक है, आपको टेंशन नहीं लेना है, तो कौन सा सच्चा फल नहीं है, सेव है यहाँ पर, ठीक है, बाकी यहाँ पर अंगूर, खजूर, आलू, बुखारा, सब सच्चा फल की कटेगरी में रखा जा रहा है, फल के निर नेक्स्ट, पाधपकली है, क्या है पाधपकली, एक भुरूरी या टहनी, ध्यान रखेगे, एक भुरूरी या टहनी, वनस्पती बिज्ञान में किसी अभिक्सित प्ररोह को कली या कली का कहते हैं, यह किसी पती के कच पर या तने के अंतिम छोर पर उत्पन होती है, नेक् करक हो जाएगा ओक हो जाएगा ठीक है यह सब जो नामक विश्ट की जो चाल से प्राप्त किया जाता है जिसका वास्तिविक नाम है क्वेकर्स सुबर है थोड़ा देखिए ठीक है इतना सारा यह यहां पे टिक्निकल वर्ड है ठीक है ना प्रोनॉंसिशन करना अपने यहां बहुत डिफिकल्ड चीज होता है यहां पे एक चीजों को समझाना नहीं बलकि बहुत सारी चीजों को मिक्स करके चलना एक ही कलास में तो थोड़ा सा प्लोग ठीक है एक्टिव रहिएगा इस पोधे का उत्पती अस्तल भुमध्य सागरी अच्छेतर है कारक जो है यहां अनिमित अकार का पतली भीत्ती वाला था मोम्युक्त कोसका वला होता है लासुन की अभी लाच्छडिक गंद का कारण क्या होता है तो इसका जो कारण होता है सलफर योगिक ध्यार रखेगा सलफर योगिक लासुन के देखें यहां पे अभी लाच्छडिक जो गंद है यह प्याजों के छिलके उतारने पर आंसु आ जाते हैं क्यों प्याज निसकासित क्या करता है बड़ा अच्छा सवाल है अभी हम लोग देख रहे थे ठीक है सल्फेनिक अमल ठीक है सल्फर तो पाय जाता है लेकिन सल्फेनिक अमले के वज़ा से आसु आ जाता है प्याज काटने पर देखें सिंथेज नामक इंजाइम निसकासित होता है देखिए बिलकुल घरेलू चीज है लेकिन पता नहीं होता है यहीं जब पूछ देगा तो बड़ी समस्या हो जाता है तो ध्यान से देखते चलिए सिंथीज जो एंजाइम प्याज में उपस्तित सल्फोक्साइड अर्थात एमीलो अमल को सल्फेनिक अमले के रूप में परवर्थित कर देता है और अस्थाई सल्फेनिक अमल अपने को पुना बेवास्तित करके देख पार है यहाँ पे सीन प्रोपेन थियल यहाँ पे करक पुस्प रखेगा पुस्प ठीक है यहाँ पौधे के प्रजनन में सहाइग होता है एक पुस्प में पुनकेसर और इस्त्रीकेसर मिलकर प्रजनन भागों का निर्मार करते हैं नेक्स्ट मिर्च का तिछड़ता का क्या करार है तिखा क्यों लगता है मिर्च ठीक है तिये हो जएगा कैपसरी सिन की उपस्थिति के करार तो मिर्च का तिछड़ या तिखा स्वाद एक क्रिष्टलिया पदार्थ है अर्थात कैपसेशीन के कारण होता है लाल मिर्ची दिखी होती है क्योंकि उसमें उपस्तित क्या होता है तो देखे उसमें उपस्तित जो होता है ध्यार रखेगा कैपसेशीन होता है रेसम का कीड़ा अपने जीवन चकर के कारणा यहां पे किस चरण में वालिजिक तंतु यहां पे पैदा करता है इसका कौरेक्ट उतर हो जाएगा आपे कोसित त्यार रखquez ट्यार रखेगा कोसित एकाए रेसम का कीड़ा जो सिल्क वर्म भी जिसको बोला जाता है कोसित अर्थात कूपा भी बोला जाता है इस अवास्था में वाड़ी जिक तन्तू को उत्पन करता है लारवा चक्र के बाद देखी यहाँ पे तयार प्यूपा के बैचाव है नेक्स्ट मदुमक्या समाजिक कीड है जो फूलो से मकरंद इकठा करके देखे सहत का निर्मार करती है मोती वस्तूता देखे यहाँ पे वस्तूता मुलस्का संके जिव पिक टैंडा या परल ओइस्टर द्वारा प्राप किया जाता है निमलिखित में से कौन सी ओसधिय फसल है कौन हो जाएगा? कौरेक्ट उतर हो जाएगा यहाँ पे ठीक है घृत कुमारी ध्यान रखेगा घृत कुमारी नेक्स्ट देख पारे घृत कुमारी है इसको एलो वीरा एक ओसधिय पोधा है गन्ना तथा का पास नगदी फसले है महुआ एक उस्रकट बंधिय विरिच होता है जो भारत कमेदानी छेतरों में पाया जाता है इसके फौल से तेल तथा इसके फुल से सराब बनाई जाती है कुनेन बहुत इंपोर्टेंट है जो मलेरिया के लिए एक परमुख होसदी है वह प्राप्त होती है किस से आवरित बीज पादप से थोड़ा सा बलर हो गया ठीक है आच्छा से देखिए आवरित बीजी पादप से कुनेन मलेरिया के उपचार के लिए एक परमुख होसदी है जिसे सीन कोना नामग पौधे की छाल से प्राप्त किया जाता है यहाँ पौधा आवरित बिजी पादप है कुनायन एक प्राकृतिक स्वेत क्रिस्टलिया एक लॉइड है यहाँ पे ध्यान रखे है एक लेफ वाइड है जिसका स्वात तिखा होता है इसका उप्योग जोडों के दर्द तथा प्रियान से उत्पन रोगों के उप्चार में भी किया जाता है नेक्स्ट मलेरिया डोग की अपने प्रभावी औसधी कुनायन का निसकर्सन किया जाता है सीन कोना की छाल से कुनायन जो मलेरिया के इलाज में परियोग की जाती है सिनकोना पादप के किस भाग से आती है बहुत इंपोर्टेंट है भी हम लोग देख रहे है ठीक है उसकी चाल से ही यह सब आता है उनेन सिनकोना पादप के किस भाग में प्रकृतिक रूप में पाई जाती है यहाँ पर कॉर्यक्ट उतर हो जाएगा च्छाल मलेरिया निदान हेतु आर्ठ हितर नाम की औसधी प्राप्त होती है बीजिये पादप से ध्यान रखेगा बीजिये पादप से होती है तो मलेरिया निदान हेतु आर्ठ हितर नामक औसधी बीजिये पादप से तयार की जाती है एट्रेवीन, क्लोरोवीन बने क्लोरोक्वीन इत्यादी औसधिया भी मलेरिया निदान हेतु परियुक्त की जाती है और ग्याताब्य है कि malaria यहाँ पे plasmodium नामक प्रोटो जोवादवर उत्पन होता है तथा इसका जो वाहक होता है मादा इन्फिलीज मच्छर होता है ध्यान रखेगा नर नहीं मादा सिनकोना के चाल से प्राप्त औसधी को malaria के उपचार के लिए परियोकत किया जाता था जिस कृतरिम औसधी ने इस प्रकृतिक उत्पात को परतियस्त फात्पित किया है जो कि malaria रोग के उपचार में उपयोगी होता है, किन्तु जो chloroquine नामक किरित्रीम जो औसधी ने इसका प्राकृतिक उत्पात को परतियस फातित कर दिया है, उसके जगा आ गया है, क्योंकि इसका भी उपयोग मलेरिया उपचार के लिए किया जाता है, next. कोरोना रोगियों के उपचार के लिए परियुक्त hydroloxy, समझ रहे हैं, hydroxy chloroquine यहां पर दवा नेमलिकित में से किस प्राप्त होता है, अब यहां पर देखिए, कोई भी ऐसा option यहां पर नहीं दिया हुआ है, इसलिए आप इसका star लगा दिया गया है, ठीक है, तो यहां पर किस संीन कोना का था, आम धेलोग हम लोगने देखा गुए था, संीन कोना की प्राप्त है, ठीक है, इसा, यहां पर दिया है, एक सेकन देखिए, hydroxy chloroquine दिया हुआ है, ठीक है, इसे eos सान नहीं है क्लोरो क्वीन होगा इसलिए स्टार्ट लगा दिया गया निवन में से किस समु के जीवों का डूबने से हुई मृत्यू का पता लगाने में महत्व है यह हो जाएगा डायेटम याद रखेगा डायेटम यह कुसके डायेटम जीव समु का प्रयोग सौलूइन थिरी फिप्टी परिछण में डूबने से भी मृत्यू का पता लगाने में किया जा सकता है सहतूत का फ़ल है एक सोरोसिस नहां रखेगा सोरोसिस सहतूत का फ़ल सोरोसिस कहलाता है यह एक परकार का बहुआ मिस्रित फ़ल है अननास तथा कठल के फ़ल भी सोरोसिस कहलाते ह निम्न रेसों में से कौन पौध्य के तने का उत्पाद यहां पर नहीं है correct उतर हो जाएगा इसका कापास ठीक है यहां पर देख पार है सन हो जाएगा पट जूत के तनों की rating से रेसा प्राप्त किया जाता है जबकि कापास के फलो में देखिए यहाँ इस्तित बीज को बीजावराण से लगी रेशों से प्राप्त करते हैं दो प्रकार के होते हैं एक बड़ी जिसे लिंट रेशा तथा दुसरी छोटी जिसे फज रेशा कहाते हैं लिंट रेशा बेपारिक तोर पर अधिक महतपूर होता है जबकि फज रेशा कम महतपूर होता है लेग हिमोगलोबिन पाई जाती है कहाँ पाई जाती है तो लेग्यूम मुल गरंथियों में पाई जाती है देख पारें लेग हिमोगलोबिन, लेगुमिमनोसी या फेबेल पुल के पौधो जैसे की अलफापः, स्वयाबिन, आदे की मुल्गरंथियों में पाई जाती है निम्लिखित में से कौन सा मानो निर्मित धाने है जो की प्रकृति में नहीं पाया जाता है इसका कॉरेक्ट उतर हो जाएगा ट्रिटी केल, धार रखेगा ट्रिटी केल, मानो निर्मित अनाज या धाने है जो की प्रकृति में नहीं पाया जाता है बैग्यानिकों ने इस संकर पौधे को परियोग साला में गेहुं तथा राई को परस्पर संस्क्राण यहां पे करा के तयार किया है इस संस्क्राण में देखिए गेहुं के मादा तथा राई के नर्भा का उप्योग किया जाता है इसका अनाज मुलता स्वीडन तथा और स्कोटलेंड द्वारा उत्पन किया गया है इसको जो की मुख्यता पसुओं के चारे के लिए उप्योग किया जाता है इसकी रोटी अच्छी नहीं बनती है निमलिखित में से कौन सा अनाज मानो निर्मित है इसका कॉरेक्ट उतर हो जाएगा ट्रिटी केल next कैनोला मानो उप्भो के लिए उगाई गई बिसिष्ट परकार की तिलहन सरसों की किस्म को निर्दिश करता है इन किस्मों की मुख्य बिसिष्टा क्या होता है इन में तेल के इरूसिक अमल की बहुत अल्प मातरा में होती है कैनोलो के बीजो का उप्योग खा तेल के उत्पादन में होता है जो मानो उप्भो के लिए अनुकूल होता है क्योंकि इसमें परंपरिक रेपसीड तेलो के तुल्ला में इरूसिक असीड की मातरा कम होती है इरूसिक असीड की मातरा काफी कम होने के अतरिक इसके 45 गुण भी काफी अलग होते है सुचम जिवाडू बैक्टरिया को देखा जा सकता है compound ठीक है, खुर्द बीन द्वारा देखा जा सकता है तो देख पारें, जिवाडू जो है 30 सुच में वमसधारल जीव है इनकी लंबाई यहाँ पे 2 से 4 micron तक होती है कुछ जिवाडू 60 micron तक की लंबाई के होते है कुछ सुच में जिवाडू के compound खुर्द बीन द्वारा यहाँ पे देखा जा सकता है द्यान रखेगा compound microscope जिसको बोला जाता है क्योंकि यह किसी वस्तु को लगभग 1500 से 200 गुना कुछ मतलब समझ रहे ना बड़ा करके दिखाता है, सुच यह कितना अजीब सा दिखता होगा सब ठीक है अस्पांजी टीसु मनें अस्पांजी उत्तक एक ऐसी गंभीर समस्ती आए जिसके कारण आम की जिस परजाती का निर्यात को प्रभावित हो रहा है वह बहुत important नाम है भारत का सबसे महाँगा आम जो पस्च में घाटों के दरफ देखने के लिए अलफांसो तो अस्पांजी टीसु ये कैसा विकार है जो फोलो मुख्यता है अलफांसो आम की गुडवत्ता को कूप प्रभावित करता है इस विकार के कारण आम कच्चेवं अम ले रह जाते हैं नेक्स्ट देख बारे कथन और यहाँ पर कारण दिया हुआ है कुछ जिवाडू अपना कारा है कि भोजन संसलेसित यहाँ पर कर सकते हैं ध्यान रखेगा पूरा नहीं कारा है यहाँ पर कुछ को यहाँ पर सामिल किया गया है तो यहाँ पे कुछ जिवाडू के कैटेगरी में अगर यहाँ पे रखा जा रहा है तो बिल्कुल सही है इन जिवाडू में हरा पदार्त जो हरित लवक लाता है पाया जाता है अब देखिये यहाँ पे जरूरी नहीं है यहाँ ठीक है इसलिए ये R गलत है, A सही है और एक उतरों इसका हो जाएगा C, ठीक है पोसड के अधार पर देखिए जिवाडू जो परपोसी तथा सोपोसीत है सोपोसीत जिवाडू कार्बन डाइयोकसाईट तथा अकार्बनिक पदार्थों से अपना भोजम स्वेम बना लेते हैं से मिलते जूलते रंग दरब्य होते हैं, जिससे प्रकास संस्लेसर की किरिया करते हैं सुच्म जिवाडू, बैक्टेरिया के बारे में कौन सा कथन यहाँ पे सत्य है तो देखिए ये जीवित वा मिरित की सीमा रेखा पर होते हैं, सही है वनस्पति वा जानुवर की सीमा रेखा पर होते हैं सही है यह फूल देने वाली वा फूल देने वाली वनस्पति की सीमा रेखा पर होते हैं बिल्कुल सही है इनो ही अप्शन्स और मतलब सही है correct उतर हो जाएगा D देख पारे जिवाड़ू सबसे सर अतिस सुच्म तथा एक कोस्किय यहाँ पर आध जीव है जिन्हें मोनेरा के जगत में रखा गया है जिवाड़ू हमारे लिए लाबदायक और हानिकारक दोनों प्रकार के होते हैं इनका आध्यान देखिए जिवाड़ू बिज्ञान में किया जाता है next question निमली कलत्मों पर विचार कीजिए कथन है दूसरा यहाँ पर कारान है कथन में दिया हुआ है कि मरवस्थलिय पौधों के जड़ तंत्र काफी लंबे होते हैं जो कि बिल्कुल सही है लंबा होगा तभी तो नीचे जाएगा और चुकि वहाँ पर मरवस्थलिय पौधों में पानी की जो जल हस्तर होगा ठीक है बहुत नीचे होगा सही है मिरिदा का उच तपमान जल बिकास को प्रोटसाहिद करता है हाई टेंपरेचर कर रहा है तो अपने आप में गलत हो जाएगा नमी चाहिए ठीक है तो कारल गड़त हो जाएगा ठीक है और एक टुतर हो जाएगा सी अपर देख पर हैं मरवस्थलिय पौधों के अंदर गत कैक्टस इसके अलावा मदार इसके अलावा यहाँ पे घीकवार इत्यादी पौधे आते हैं जो कि सुस्क वाता वरण में अपना जीवन चक्र पूर्ण कर लेने की छमता रखते हैं इन पौधों में जल तंतर मिरिदा से जल की खोज के लिए काफी लंबे हो जाते हैं इनके तने छोटे रुपांतरीत एवं कभी-कभी भूमिगत होते हैं नेक्स प्रस्न मर्वस्थल यह पौधों की जल लंबी होती हैं क्योंकि जल जल जो है देखिए पानी की तलास में लंबी हो जाती हैं आ गया नेक्स्ट मर्वस्थल में फियेटोफाइट्स मिलते हैं यानि ऐसे पादप मिलते हैं जिन में लंबी लगबग 20-30 फिट की मुसला जड होती है ठीक है कैक्टस होगरा कीचेंग यह तो जड की मतरा मने लंबाई बहुत आपको लंबी देखने के लिए मिलेगी यहीं यह देख पार है फियेटोफाइट्स मरवस्थल में पाये जाने वाले पौधे होते हैं जिन में जल को संचित रखने के लिए 20-20 तरीके से बिक्सित हो जाते हैं इन पौधों की जड या तेधिक लंबी होते हैं एकदम कैपलेरी प्रोसे साब को याद होगा इसमें सुस्क जलवायों के भले भाती अनुकुलित पेंड़ पौधे को कहते हैं मरूद भीद बोलते हैं देख पार हैं सुस्क वातावराड या मरूभूमी जैसे वातावराड में पाये जाने वाले पेंड़ पौधे को मरूद भीद काते हैं जो कि अपने सरीर को सुस्क वाता वरण के प्रती पूरतया अनुकुलित कर लेते हैं जलके उत्स वेदन को कम करने के लिए इनकी बायत वचा मोटी अर्थात उपचर्म की परत से धकी रहती है तथा पत्ती जो हो पौधे आते हैं नेक्स्ट मरे भूमी के पादप अधिकतर होते हैं क्या होते हैं मानसल में होते हैं ध्यान रखेगा मरे भूमी में पाये जाने वाले पौधे के कुछ भाग को जल को संचीत रखने के लिए अधिक मानसल तथा अस्थुल होते हैं नेक्स्ट पौधे जो न इमलिखित कतनों पर आपको यहाँ पर बिचार करना है, ध्यान रखेगा, बिचार करना है, कह रहा है कि जेली रूदन का कारा और अमल की अधिकता है, बिल्कुल correct statement है, गन्ने के लिए सरवाधिक अनुकूल जय उरोरा के यहाँ पर राइजोमियम होता है, ध्यान रखेगा, राइजोमियम कह रहा है कि यहाँ पर होता है, ध्यान रखेगा, गलत हो जाएगा, नमकीन पानी में उगए पधे थेलोफाइट्स का लाते है, तो नमकीन पानी में उगने वाले जो पधे थेलोफाइट्स नहीं, इसका एक और नाम है yolophytes पर निर्फर होते हैं किसके लिए तो यांत्रिक और लंब के लिए यांतरिक ओलम के लिए क्योंकि आपर देख पार है जो एफिफाइट्स वे पौधे जो दूसरे जीवित पौधे पर उगे लगे रहते हैं वे अपना भोजन स्वयम बनाते हैं क्योंकि इनमें पौंड रहित पाया जाता है ये सिर्फ पोसक पौधो पर यांतरिक ओल निम्न के माधियम से करते हैं किसके माधियम से तो जडो के ठीक है बालो से करते हैं पौधे अपनी जडो के ठीक है बालो द्वारा भूमी से जल का और सोशल करते हैं जडो के बाद एक परकार की पतली भीति वाली एक कोसकी संरचना होती है जो जडो के बाहरी भाग पौधों को हाईडरोफाइट कहते हैं इनमें बड़े-बड़े अंतरा कोसी या स्थान अर्थात इंटर यहाँ पे सेलुलर अस्पेस होते हैं जिनमें वायू भरी होती है जो की पौधों के तैरने में साहएक होता है इन पौधों में यांतरिक उत्तक भी बहुत कम विक्सित होते या उनका पुड़ अभाव होता है नेक्ष्ट पॉधो द्वारा ओडर ली गई बिकिंड उर्जा निम्ल परणाम proceso डेती है किसका तो जल का प्रकास अफटन का पॉधो द्वारा ली गई next निवन में किसका सही सुमेल यहां पर नहीं है किसका सही सुमेल देखते स्वा जीपी मतलब उत्पादाग मिरत जवी मतलब विबनदाग पर जवी मतलब उभखता correct उतर हो जाएगा यहां पर त्रील भच्छी देखिए गौड उभ्भोकता के रूप में इसको रखा गया किसमें गौड उभ्भोकता के रूप में यहाँ पे रखा हो है जब कि त्रीन गच्ची देखिए यहाँ पे ठीक है जो त्रीन भच्ची जिसको बोला जा रहा है इसको प्राथमिक उभ्भोकता के रूप में यहाँ पे रखा जाता है जो कि साकाहारी होगा ठीक है मने त्रीन मत समझे रहे हैं घास बाके सब वही है प्रथम पोसक अस्तर के अंतरगत आते हैं हरित पादप आएगा ठीक है वे पौधे जो प्रकास अंसलेशन के दौरा भोजन के निर्माड करेगा प्राथमि बैक्टिरिया के एक समूह को उत्पादन के लिए उप्योग में लाया जाता है क्या लाया जाता है तो मेथेन को लाया जाता है आरकी बैक्टिरिया के लच्छड समाने जिवाड़ों से भीन होते हैं इसमें देख पारे मिथे नोजेन समूह या वईय होते हैं ये दलदल व में स्वसन की किरिया होती है जिसके दवरान वे ओक्सीजन को सरीर के अंदर गरहण करके कार्बन डाई ओक्साइड को बाहर निकालते हैं इनमें स्वसन के लिए वायू नलियो या ट्रैकी ध्यार रखेगा ट्रैकी का जाल बिछा रहता है जिसे वातक तंत्र कहा जाता है यह बाहरी वायू को गरहण करके सरीर की परतेक को सिकाओ तक पहुचाने में सहायक होता है नेक्स्ट जमी हुई जील के अंदर मचली जीवित रह सकती है क्यों की तलो के निकट पानी नहीं जमता है ध्यान रखेगा ठीक है उपरी परत के नीचे जल अपने तरल रुप में ही बिदमान होता है इसलिए मचलीया पता अन्य जो जलिया जीव प्राड़ी जमी हुई जीलों में भी जीवित रह सकते हैं जल से बाहर निकाल ली जाने वाली मतस्य मर जाती है क्यों मर जाती है बड़ा अच्छा सा स्वाल है यह स्वांस नहीं ले पाती है जो गिल बोलते हैं उसी के सहाथा से पानी में ही ले सकती है तो जल से मतस्यों को बाहर निकाल दिया जाना पर वे मर जाती है क्योंकि वे स्वासन किरिया जिसको रेस्पाइरेशन बोलते हैं नहीं कर पाती है मचलीयों में स्वासन के लिए जो गलफ और गिल पाया जाते है जो कि पूर्टिया जल में घुलिया जो अक्सीजन होता है ना H2O देखिए H2O वाटर है तिसमें अक्सीजन भी है उसको ग्रहण करके ही ये जिन्दा रहती है मचलियों में समानेता स्वसन होता है किसके द्वारा गलफडो द्वारा सेब के फल में लाली का कारण क्या होता है बड़ा अच्छा सवाल है ये लाली के कारण होता है एंथियो ध्यान रखेगा एंथियो साइनिन सेब के फल में लाली के कारण एंथियो साइनिक नामक वर्डिक लमड होता है लाल नरंगी रंग के वाणक जैसे कि कैरोटीन गाजर में होगा बहुत इंपोर्टेंट एधिया रखेगा कैरोटीन जो ठीक है की वज़ा से गाजर लाल होगा टमाटर में देखिए आपे लाइक ओपिन वाणक होगा जैसे टमाटर लाल हो जाएगा पीले रंग के वाड़क जैसे की जीन्तो थील हलदी में और हां पे देनर रहेगा हलदी में जीन्तो फिल और चुकंदर में क्या हो जाएगा तो ठीक है वीटर्निक ठीक है टमाटर में लाल रंग का कारण क्या है कितना असान है ठीक है लाइकोपीन देखिए टमाटर में दिया हुआ है आप लाइकोपीन ठीक है पीते में पीले रंग का खारण क्या है ठीक है यह हो जाएगा कहरी का जैन्थिन अब देखिए यही सप्रसना आता है अब इसके लिए कोई रोकेट साइंस के जरूरत नहीं होता है थोड़ा एक्ट हो रहा है देखिए कैसी प्रसना रहा है डेली पपीता खारता है आप लोग ठीक है तो पपीता का वनास्पतिक नाम कैरिका पपाया है इसमें कैरोटीन परचूर मातरा में पाया जाता है जो की बिटामिन ए का प्रीकरसर होता है इसमें उपस्थित पपैन इंजाइम प्रो एक नई और भीन जाती की खोज की है जिसकी उचाई लगवक 11 मीटर तक जाती है और उसके फल का गुदा नरंगी रंग का है या भारत की किस भाग में खोजी गई है अंडमान दीप में देख पारे भारतिय जो वनसपत्ति सर्वे चड़ है यहां पर जिसको बोटेनिकल इंडिया जाना जाता है ठीक है इसने बएग्यानिकों ने अंडमान धीब के उसलोगटबंधिया वर्षा मनों से केले की एक नई परजाती को खोजा है जिसे मूसाइड इंड अंड माइनेंसिस का नाम दिया गया है इस नई परजाती की उचाही लगभग देखिए 11 मिटर है ठीक है तो बहुत अधिक हो जाएगा जबकि समाने केले की परजाती लगभग 3-4 मिटर तक होती है गुच्छे में पकने से पहले यह केला हरे रंग का ही रहता है लेकिन पकने के बाद इसके छिल के पीले और गुदे का रंग यहाँ पर नरंगी हो जाता है थोड़ा सा अजीब दिखता होगा निम्न में से जीवित प्राडियों का कौन सा समूह एक ही अस्पेसी से संबन्धी थे उसका संबन्ध है ध्यार रखेगा चीनी अमेरिकी भारती तथा काले अफरिकी से ठीक है बहुत अच्छा सवाल है जीवित प्राडियों का सम्मूह देख पारे चीनी, अमेरिकी, भारती या काले अफ्रिकी एक ही अस्पेस इजर्थात होमो सेपियन से संबन्धी थे जबकि सेस बिकल्प में जनतों का सम्मूह यहां पर अलग-अलग हो जाएगा, ठीक है खमीर एक उधारण है, किसका उधारण है? कवक का खमीर एक देखिए आप यह कोसिकी सुचम जीव है यह सरकरा युक्त कार्बनिक पदार्थों में बहुतायत से पाये जाने वाला विस्यस परकार का कवक है इस्ट और मस्रूम है, क्या है यह तो फुफूंद हो जाएगा, ध्यान रखेगा, जिसको फंगी बोला जाता है इस्ट और मस्रूम फुफूंद अर्थात कवक है, यह पढ़ हरिम रही तथा समवहन उत्तक रहीत होते हैं जो कि भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं इस्ट देख पा रहे हैं आपे, इसको माई सिटीज कुल का, जबकि मस्रूम जो देखेंगे, तो बेसी डियो माई सिटीज का एक उदारर है मनें एक सदस्य है, मस्रूम क्या है, बड़ा अच्छा सवाल है, कवक, ध्यार रखेगा कवक, नाम से जीव लग रहा है, लेकिन यहीं कवक को खाया जाता है रसेदार सबजी में परियोग होने वाला मस्रूम होता है, कवक होता है कपास का पर्मुख घटक क्या होता है, सेलूलोज यह तो अच्छा सवाल है, ठीक है कपास का पर्मुख रसाइनी घटक सेलूलोज है, मात्रा लगभग 91-94 परतिसात होती है जल लगभग 6-8 परतिसात तक तथा सुच मात्रा में देखेंगे तो वसा, प्रोटीन, प्रोटोपलाज, खनीज, लवर, सब यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा लाइकेन मिश्रित जीव है जो बने होते हैं, कवाल एवं धरकेया, कवक एवं सेवाल से लाइकेन दो पूर्टेया भीन वनस्पतियों से बना है, एक द्वैत पाधप होता है इन वनस्पतियों में एक सैवाल और दूसरा कवक होता है किन्तु इन दोनों में इतना निकरतम सहाचरे होता है कि इसके बिना लाइकेन एक ही पोधा परतित होता है सेवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है जिससे कहते हैं क्या कहते हैं इसको तो ध्याण रखेगा ठीक है mutualism बोला जाता है सेवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है जिससे mutualism कहते हैं इसमें सेवाल तथा कवक दोनों ही समार रूप से लभानमित होते हैं सेवाल कार्बनिक पदार्थेव का संसलेसल करते हैं जो स्वयम तथा कौव की घटक के लिए परियाप्थ होता है कार्बनिक भोजन के बदले में कौव की घटक सेवाल को जल वखनीच उपलब्द कराते हैं लाइकेन जो एक नगन चटान भर भी परास्थितिक अनुकर्मों को परररम करने में सक्षा में वास्तों में किनके सहजीवी सहचारी हैं किनके तो सैवाल और कवक्का देखवारे लाइकेन निम्न स्रेडी की एक छोटी वनसपतियों का एक समू है जो विभीन परकार के अधारों पर रूगे हुए पाय जाते हैं इन अधारों पर विरिच्छों की पतियायों छाल, प्राचीन, दिवार, भूतल, चटान, सिलाय, मुख्ये हैं वास्तों में लाइकेन दो पूर्टेया निम्न वनसपतियों से बना एक द्वैत पादब होता है इन वनसपतियों में से एक है सेवाल और दूसरा है यहाँ पे कवल, सेवाल मतलब अलगे और कवा का मतलब फंगस इन दोनों में इतना निकर्टम साहचरे होता है कि इन से बना लाइकेन एक ही पोधा पर्तित होता है इस साहचरी में देखेंगे तो अधिकास्ता कमा की होता है जो सैवाल वाले अंग के उपर एक थैले की भाती अवरण होता है तथा थैलास के आकार के लिए उतरदाई होता है दोनों वनस्पतियों की मिश्रित विरिधी से ही लाइकेन को एक बिसेंस आकार और सनरचना प्राप्त होता है जिससे लाइकेन कोई कुल और जातियों में विभक्त हो जाता है नेक्स्ट नोस्कापिन किसे प्राप्थ होता है या पोस्ता आर्थात पौपी से प्राप्थ होता है ठीक है तो यहाँ पर देख पार है जिकिस्तिय दिरिश्टी कोंट से नोस्कापिन पोस्ता से प्राप्थ होता है हेरोईन प्राप्त होता है अफिम पोस्ता से तो हेरोईन अफिम पोस्ता से प्राप्त होता है या सफेद रंग का पाउडर होता है जो अफिम पोस्ता से प्राप्त मॉर्फिन के संसिलेशन से बनाया जाता है नेक्स्ट, मॉर्फिन किस से पराप्त होता है, कॉरेक्ट उतरोजा का फॉल से, तो मॉर्फिन पोस्ता देख पारे हैं यहां पे बैग्यानिक नाम है, इसका पैपेवर, मने पैपेवर, सोमनी फेरस के, और परिपक को फॉल, मने ठीके, अन्रीफ रूट से पराप्त की जाती मॉर्फिन सब्ध की उत्पती, ठीके, मॉर्फियस से हुई है, मॉर्फिन देखते हैं ना, मने साइनिको वगरा में खासकर बहुत इसका परियोग किया जाता है, मॉर्फिन इस्टेंट रिलीफ के लिए, देखिए हापे, दर्द निवारक औस्यती तथा निद्राकारा के मॉर्फिन का सीधा परभाव केंद्रीय तंत्रि का अर्थात सेंट्रल नर्वास सिस्टम पर यहां पर पढ़ता है, अफिम प्राप्त किया जाता है, किस से किया जाता है तो बिना पखे फल के लेटेक्स से, ठीके, अफिम के पोधे के दूध अर्थात लेक्टेक्स को अध्पके फल से प्राप्त होता है, अफिम का मुख्य आवए क्या है, तो इसका मुख्य आवए हो जाएगा, मौर्फिन, ध्यार रखेगा मौर्फिन, ठीके तो पैपेवर, जो सोनी फेरम, पैपर वेसी कूल का मुख्य पौदा है, इसके अपर पक्वा, कैप्सुल के और फिन नामक, एलकुलाइट पे आए जाता है, अफिम अनआक उसेदियों में साम्ति करके रूप में परयोगत किये जाता है, अफिम की लत हानिकारग होती है, अफिम का वनास्पतिक नाम क्या है इसका, वनास्पतिक नाम है इसका पैपेवर, ठीके शोमनी, फेरम के रू निहां से बनेगा ही बनेगा, तो इसको देखिए, जो भी important keyword है, उसको लिखने का प्रयास कीजिए, एक बार नहीं, दो तीन बार देखिए, ठीके, note करके देखिए, तो फिर जादे सबसे बेटर होगा, ठीके फिरंस, बिल्कुल tension नहीं लेना आपको, पुरी-पुरी घटना चक्रे हैं आप पे complete की जाएगी, बस आप लोग support करते रहें, share करते रहें, thanks for watching, जैंद